फ्रेंड्स, सभी प्रकार के पौधों को अच्छी ग्रोथ करने के लिए पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है और अगर इसमें से एक भी पोषक तत्व पौधे को समय से नहीं मिलता है तो वो पौधा अपनी ग्रोथ को रोक देता है और आगे चलकर अगर उसकी उस पोषक तत्व की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं करी जाती है तो पौधा धीरे धीरे सूख के ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके बगीचे में लगे हुए पौधों का रंग हल्का हो रहा है, पौधों के निचले हिस्से से पत्तियाँ झड़ने लगी हैं, साथ में पौधों की ग्रोथ भी रुक गई है, उन पर ब्रांचें कम आ रही हैं, इसके अलावा फूल फल भी कम आ रहे हैं, तो आपके पौधों में प्रोटीन की कमी हो रही है। तो आज इस वीडियो में किचन से निकलने वाली एक ऐसी चीज़ जो कि हमारे पौधों में प्रोटीन की कमी को तुरंत पूरा कर देती है, आज उसके बारे में वीडियो में आपको बताऊंगी। तो इसको किस तरीके से पौधे पर इस्तेमाल करना है तथा ये कौन सी चीज़ है, चलिए आगे वीडियो में देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, गर्मियों में अक्सर पौधों में प्रोटीन की कमी हो जाती है क्योंकि प्रोटीन जो है वो नाइट्रोजन से ही बनती है और पौधे गर्मियों में फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस को बहुत जल्दी जल्दी करते हैं, जिसकी वजह से पानी के साथ में नाइट्रोजन आती है और नाइट्रोजन के साथ में प्रोटीन निकलती है, साथ में और भी बहुत से पौधे के माइक्रोन्यूट्रिएंट्स पानी के साथ निकल जाते हैं, जिसके कारण गर्मियों में पौधों की पत्तियों का रंग आपने देखा होगा हल्का हरा होता है, साथ में फल फूल भी कम इस पर बनते हैं और यही वजह होती है कि पौधे में धीरे धीरे पौधा हमारा गर्मियों में कमज़ोर हो जाता है। तो फ्रेंड्स, सामने आप लोग जो देख रहे हैं ये काले चने हैं और इसमें प्रोटीन सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है, इसी वजह से काले चनों को प्रोटीन का पावर हाउस भी कहा गया है। इसके अलावा इन चनों में carbohydrate, protein, calcium, magnesium, phosphorus के साथ साथ विटामिन और बहुत से मिनरल्स पाए जाते हैं, जिनको कोई अगर हम पौधों पर अपने इस्तेमाल करते हैं तो हमारे पौधों में प्रोटीन के साथ साथ सभी चीज़ों की कमी पूरी हो जाती है। तो चलिए आगे देखते हैं कि इन चनों का पौधों पर किस तरीके से इस्तेमाल करना है, जिससे कि हमारे पौधों में, खासकर उन पौधों में जिनमें प्रोटीन की कमी हो रही है या हो गई है, तो उस कमी को ये पूरा कर सकें। तो इस्तेमाल करना इसको बहुत ही आसान है। फ्रेंड्स, घर में जो काले चने बनाए जाते हैं तो उसको एक रात के लिए या आठ से दस घंटे के लिए भिगोया जाता है और भिगोने के बाद जो नीचे का पानी निकलता है उसको लोग फेंक देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स इस पानी को फेंकना नहीं होता है क्योंकि इस पानी में ही चने के जितने भी मिनरल्स और प्रोटीन के अलावा पोषक तत्व होते हैं वो सब इस पानी में मौजूद होते हैं।
चनों में आयरन की भी परसेंटेज काफ़ी होती है। यही वजह होती है कि जब चने भिगोए जाते हैं तो भिगोने के बाद में जो नीचे का पानी निकलता है वो ब्राउन कलर लेकर होता है। तो इस पानी को इस्तेमाल करने के लिए पेड़ पौधों पर जितना भी आपका पानी चने का नीचे का निकला हुआ है उसमें आप उतनी ही मात्रा में सादा साफ़ पानी मिला लें। और मिलाने के बाद में जिस भी गमले में आपको लग रहा है कि हमारे पौधे की पत्तियों का कलर हल्का हो गया है, साथ में उस पर फल फूल नहीं आ रहे हैं या पौधे की ग्रोथ रुक सी गई है, तो उन सभी पौधों में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहले आप गमले की अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लें, जो खत पतवार हो उसको उसमें से निकाल दें। और निकालने के बाद में अगर आपका गमला 10 इंच का है तो उसमें आप इसको 200 से 250 एमएल के करीब एक बार में इस पानी को डाल दें। तो इस तरीके से आपके पौधों में प्रोटीन की कमी पूरी हो जाएगी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है और प्रोटीन पाया जाता है, साथ में आयरन और कैल्शियम है, उसके वजह से पौधा काफ़ी मजबूत होएगा। साथ में प्रोटीन की वजह से नाइट्रोजन भी पौधे को मिलती रहेगी, जिसकी वजह से पौधे की पत्तियाँ हरी होएंगी, साथ में पौधा घना भी काफ़ी हो जाएगा। बाकी जो इसमें विटामिन्स और मिनरल्स हैं उसकी वजह से पौधे को वो सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स गर्मी में मिलते रहेंगे जो उसके फोटोसिंथेसिस के द्वारा बाहर निकल जाते हैं।
इसके अलावा किचन में पाई जाने वाली सभी प्रकार की दालों में भी प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है, इसलिए आप उसके पानी को फेंकें नहीं और बगीचे में अपने किसी न किसी पौधे में रोज़ ही डालते रहें। तो आप देखेंगे कि आपको किसी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका पौधा नाइट्रोजन और प्रोटीन की वजह से हरा भरा बना रहेगा।